डिस्क्लेमर, ये वीडियो एंटरटेनमेंट के लिए नहीं है। अगर आप इस वीडियो को देख रहे हो तो आज आप अपने लाइफ में बहुत ज़्यादा कुछ सीखने वाले हैं। आज के इस वीडियो में हम एक ऐसे फेमस ऑथर जो कि एक मिलिट्री जर्नल और एक स्ट्रेटेजिस्ट रह चुके हैं और जिन्होंने अपने लाइफ में the art of war जैसी बुक को लिखा और जो कि बहुत ज़्यादा फेमस हो गया। The art of war book एक ऐसी बुक है जो कि आपको अपने लाइफ में आपके अलग अलग फील्ड, अलग अलग एस्पेक्ट में बहुत ज़्यादा मदद करती है। The Sun Tzu जो कि एक स्ट्रेटेजिस्ट रह चुके हैं तो वो बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं कि एक युद्ध को, एक वॉर को किस तरीके से स्ट्रेटेजाइज करना चाहिए, किस तरीके से उनकी जो रणनीतियां हैं वो उसे बनाने में बहुत ज़्यादा माहिर हैं और वो ये अच्छे तरीके से समझ सकते हैं कि ऐसे क्या क्या चीज़ हैं, ऐसे कौन कौन से Lessons हैं जिन्हें हम अपने लाइफ में उतार के अपने सक्सेस रेट को बहुत ज़्यादा ग्रोथ में ले सकते हैं। तो ये चीज़ के लिए उन्होंने एक बुक लिखी the art of war, जिसके आज हम 5 Lessons को कवर करेंगे और जो आखिरी का 5वां लेसन है वो बहुत ज़्यादा डीपली है, साइकोलॉजिकली बहुत ज़्यादा डीपली है, तो उसे बिल्कुल मत मिस करना। पहला लॉ है know yourself and your enemy. यहाँ पर सन ज़ू क्योंकि एक स्ट्रेटेजिस्ट हैं तो वो ये बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं कि किसी भी युद्ध में आपको ये ज़रूरी है कि आप पहले अपने आप को जानें कि आपके अंदर क्या पोटेंशियल है, क्या चीज़ की कमी है, और आप अपने अपोजिशन में जो चीज़ है जो आपके विपक्ष में है युद्ध करने के लिए, उससे आप जानें कि उसके पास क्या पोटेंशियल है और क्या चीज़ की कमी है। जब ये दोनों चीज़ का आपको बराबरी से नॉलेज मिल जाता है तो आप इसको अपने लाइफ में बहुत ज़्यादा यूज़ करके अपने आप को मैसिव ग्रोथ दे सकते हैं। ठीक इसी तरीके से shrimad bhagvad Gita में वहाँ पर क्योंकि दुर्योधन बोल रहे हैं कि अपर्याप्तम ततस्माकम बलम भीष्माभिरक्षितम और पर्याप्तम तिद्वमेतेषां बलम भीमाभिरक्षितम। यहाँ पर दुर्योधन एक इलिसिट एनालिसिस कर रहे हैं जो कि बहुत ही गलत एनालिसिस है। वो ये बता रहे हैं कि हमारी सेना भीष्म द्वारा रक्षित होकर अपर्याप्त बल है और वहीं पर पांडव की जो सेना है उसका भीम खाली रक्षा कर रहे हैं और वो भी पर्याप्त है, यानी कि वो भी लिमिटेड है। तो यहाँ पर जो दुर्योधन है उनकी जो एनालिसिस थी, उनकी दोनों चीज़ को जानने के लिए कि हमारे अंदर क्या पोटेंशियल है, उनके अंदर क्या पोटेंशियल है, ये चीज़ करने की जो क्षमता है वही नहीं थी। तो यहाँ पर सन ज़ू का जो पहला लॉ है वो ये है, know yourself and your enemy. Second law ये कहता है एडेप्टेबिलिटी। सेकेंड लॉ में हम ये जानेंगे कि आपको ज़रूरी नहीं है कि आप इस कंडीशन में ही ये काम करें। यहाँ पर सन ज़ू ये स्टैब्लिश करना चाहते हैं क्योंकि वो एक स्ट्रेटेजिस्ट और एक मिलिट्री जनरल रह चुके हैं, तो कोई भी कंडीशन हो, चाहे वो बहुत ज़्यादा गर्मी हो या फिर बहुत ज़्यादा ठंड हो, तो एक आर्मी, एक मिलिट्री फोर्स को करना रहता है कि वो कोई भी कंडीशन हो, अगर वॉर आई है, सामने है युद्ध, तो उसे प्ले करना पड़ता है और अपने पूरे पोटेंशियल, पूरी एनर्जी को वहाँ पर लगाना पड़ता है। तो कभी भी अपने आप को, अपने बॉडी को ऐसा कंडीशन मत दो कि भाई जब ये कंडीशन मिलेगा तभी मैं काम करूँगा। कोई भी कंडीशन हो, आपको अपने काम को करते रहना है, आपको अपने फोकस, आपका जो टारगेट है उस पर फोकस रखना है और यही आपके चीज़ों में, आपके युद्ध में आपका सक्सेस रेट बढ़ाने में मदद करेगा। तीसरा लॉ है प्लान फॉर your success. यहाँ पर संजू ये एस्टेब्लिश करना चाहते हैं कि कोई भी सक्सेस को पाने के लिए कभी भी प्लानिंग बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। अगर आप ऐसे ही ग्राउंड में उतर जाएंगे विदाउट प्लानिंग तो आप हार के ही आएंगे। इसीलिए संजू बहुत ज़्यादा फोकस करते हैं किसी भी चीज़ को प्लानिंग करने के लिए। एक स्टोरी के हिसाब से एक लकड़हारे से पूछा गया कि अगर तुम्हें एक पेड़ काटना है तो तुम सबसे पहले क्या करोगे? तो वो बोलेगा कि मैं सबसे पहले अपने जो औजार है उसको धार करने पे फोकस करूँगा। तो ठीक इसी तरीके से प्लानिंग आपके चीज़ों को धार देती है और ताकि आप अपने एग्जीक्यूशन को बहुत ज़्यादा अच्छे तरीके से प्ले कर पाएँ। अगर आपने प्लानिंग की है तो एग्जीक्यूशन बहुत अच्छे तरीके से होगा, लेकिन अगर आपने सिर्फ प्लानिंग की है और एग्जीक्यूशन नहीं किया है तो ये भी कोई काम नहीं करेगा, आप वापस से हार के आने वाले हैं। अच्छी प्लानिंग और अच्छी एग्जीक्यूशन आपको अपने लाइफ में आपके सक्सेस रेट को बढ़ाने में मदद करेगी। चौथा लॉ है मोटिवेशन। एक लीडर, एक मिलिट्री जर्नल के नाते, एक स्ट्रेटेजिस्ट के नाते संजू ये भी जानते हैं कि किसी भी युद्ध को शुरू करने से पहले मोटिवेशन होना बहुत ज़रूरी है। आप अपने लाइफ में कभी भी कोई भी काम करेंगे वो एक ट्रिगर के वजह से ही करेंगे, इसीलिए लाइफ में मोटिवेशन होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसी के साथ साथ आपकी इनर मोटिवेशन भी होना ज़रूरी है, ताकि ऐसा कंडीशन जिसमें आपको मोटिवेशन ही ना मिले और आप उसमें काम ना कर पाएँ तो वो भी चीज़ बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाती है। तो इसीलिए मोटिवेशन एक ट्रिगर पॉइंट बहुत अच्छी बात है, लेकिन साथ साथ में इनर मोटिवेशन होना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, जो कि आपको एक मैसिव ग्रोथ देता है। पांचवा पॉइंट जो कि एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, बहुत ही इंपॉर्टेंट लेसन है और एक साइकोलॉजिकली लेसन है कि टू प्रिटेंड बी वीक। आपको अपने शत्रु के सामने कभी कभार कमज़ोर होना पड़ता है, उसको ऐसा दिखाना पड़ता है कि आप कमज़ोर हैं, लेकिन आप कमज़ोर नहीं हैं, वो आपको पता है। लेकिन कभी कभार आप अपने आप को शत्रु को ऐसे दिखाते हैं कि आप बहुत ज़्यादा कमज़ोर हैं, जिसकी वजह से उसका जो घमंड है वो बढ़ जाता है कि भाई इसको क्या, इसको तो 2 मिनट में उड़ा दूंगा। और इसी के वजह से वो अपने घमंड में कि भाई इसको तो कुछ नहीं आता, और वहीं पर जब आप एक्चुअली ग्राउंड में होते हो और जब अपने आप को दिखाने की कोशिश करते हो तो वहाँ पर आप अपना साम दाम दंड भेद सब लगा देते हो और यहीं पर आप अपने बाजी को जीत जाते हो। तो इसीलिए ज़रूरी नहीं है कि आप हमेशा अपने आप को दिखाओ कि आपको बहुत कुछ आता है। तो ये था 5 Lessons जो कि the art of war book से लिया गया था, जो कि आपको अपने लाइफ में अंदर से बहुत ज़्यादा स्ट्रांग बनाएगा। पांचवा पॉइंट जो कि आपको साइकोलॉजिकली बहुत ज़्यादा मैच्योर बना दिया। ऐसे ही वीडियो के लिए सब्सक्राइब कर देना एंड कमेंट में करना कि अगला वीडियो कौन से बुक के रिलेटेड आए।